नमस्कार दोस्तों माई चैनल डीसी एजोकेशन में आप सबका स्वागत है इस वीडियो के माध्यम से जनरल साइन्स से समन्दित प्रसनों का अध्यन करेंगे इस प्रक्टिस सेट में 20 प्रसन होंगे और ये प्रिवियस इसमें पूछे गए प्रसन है ये दोस्तों रेलवे गुरूबडी अंटी बीसी इत्याद एक्जाम्स के लिए आधिमात्मण प्रसन है आईए दोस्तों आधिन करते हैं कोशन नमबर फर्स्त एक किलो वाट बराबर होता है ये एक किलो वाट बराबर होता है दोस्तों एक हजार जूल प्रति सेकेंड एक हजार जूल प्रति सेकेंड अगला कोशन है एक किलो वाट घंटा बराबर होता है तीन गुणे तीन दसमलो च्छे गुणे दस की पावर च्छे जूल अगला कोशन है 5.5 किलो वाट आवर किसके बराबर होता है एक किलो वाट आवर बराबर होता है दोस्तों 5.6 इंटू 10 इक पावर 6 दोस्तों आप कहे रहा है 5.5 तो 5.5 इंटू 3.6 करेंगे तो ये दोस्तों आ जाएगा 19.25 इंटू 10 इक पावर 6 जूल तो आपसा नंबर इसका होगा D अगला कोशन है निमलिखित में से किसमें कोई कार नहीं किया जाता है किसमें कोई कार नहीं किया जाता है ये नहीं किया जाता है दोस्तों आइंसर नंबर 1 कपिल अपने कंधे पर 10 किलो ग्राम भार लेकर ख़़ा है तो इसमें दोस्तों अगला question है, कार करने में सच्छम वस्त में होता है कार करने में सच्छम यानि उर्जा होती है उर्जा के माध्यम से कार किया जाता है आये दोस्तों, question number next next कार करने की दर को कहते हैं कार करने की दर को कहते हैं कार करने की दर को कहते हैं बल उर्जा समवेग सकते तो कार करने की दर को सकती कहते हैं अगला कोशन है निमली खित उलेखनी गतिविधियों में से किस इस्थतित उर्जा यानि पोटेंशियल एनरजी को गतित उर्जा काइनेटिक एनरजी में परिव वर्तित किया जा सकता है दोस्तों एंसर नमबर डी एक पेंडूलम का जूलना एक पेंडूलम का जूलना अगला कुशन है मास यम के साथ चलती हुई वर्ष्थ की गतितुर्जा यानि काइनेटिक एनर्जी का मुल क्या होगा यदि इसकी गतितुर्जा वी से बढ़कर वी हो जाती है तो यह होगा दोस्तों टूवी से बढ़कर वी हो जाती है तो काइनेटिक एनर्जी बराबर होता है एक बटे दो यम वी स्कॉर तो जहां एक बटे दो into m into v square तो next में क्या होगा यानि एक बटे दो एक बटे दो दोगनी हो जाती है m वही रहेगा और 2 v का whole square हो जाएगा तो 4 हो जाएगा तो ये आ जाएगा answer answer number d अगला question है पांच मीटर पर सेकेंड की गति से आगे बढ़ रही दरबमान यम की एक वस्त की गति तुरजा 25 जूल है उसकी गति तुरजा दोगनी हो जाने पर इसकी गति तुरजा कितनी होती है तो गति तुरजा वरावर होता है काइनेटिक एनरजी बरावर दोस्तों होता एक वटे दो यम वी स्कॉर तो एक वटे दो यम वी स्कॉर तो गति तुरजा कितनी है 25 है तो गति तुरजा वरावर 25 एक वटे दो एम एम और गति कितनी है 5 का स्कॉर करेंगे 25 हो जाएगा 25 पचीस ये कैंसिल आउट हो जाएगा तो यम बरावर 2 निकल के आ जाएगा यानि दरमान कितना जाएगा 2 अब अगली सर्थ क्या कह रहा है गति तुरजा दोगुनी हो जाती है तो ये दोस्तों 5 की यानि 10 हो जाएगी दोगुनी 10 मीटर पर सेकंड हो जाएगी तो अब काइनेटिक एनरजी निकलते हैं काइनेटिक एनरजी बरावर 1 बटे 2 यम V स्कॉर तो 1 बटे 2 यम का मान 2 है रख दिया और V का मान 10 हो गया तो 10 का स्कॉर करेंगे तो 100 आ जाएगा ये 2 से 2 कैंसिल यानि 10 का स्कॉर करेंगे तो 100 आ जाएगा यानि 100 जूल कितना होगा दोस्तों 100 जूल अगला कुश्यन है बिज्यान में कौन सा नियम मिस्रण के गुणों का पालन नहीं करता है विज्ञान का को नियम मिस्रण के गुणों को नियम का पालन नहीं करता है यह है दोस्तों आइंसन नमबर दी इसकी सनचना तय है अगला कुशन है रेत और चीनी का मिस्रण का एक उधारण है किसका एक उधारण है यह बिजाती मिस्रण का कुलाइडी विलियन का सजाती मिस्रण का निलंबन का यह किसका मिस्रण है दोस्तों यह मिस्रण है बिजाती मिस्रण का यह किसका मिस्रण है बिजाती मिस्रण का रेत और चीनी यानि बिजाती मिस्रण डाल्टन का सिधान्त इस नियम पर आधारित था नियत अनुपात रशानिक स внयोजन गतिका सनच्छण द्रमान सनच्छण यह किस पे आधारित था यह आधारित था दोस्तों रशानिक से योजन किस प्यादारित था रसानिक संयोजन अगला कुछन है कारबंडाय आक्साइट के एक मोल में होते हैं कारबंडाय आक्साइट के एक मोल में होते हैं कारबंडाय आक्साइट के 22 ग्राम कारबंडाय आक्साइट 6 गुणे 10 पावर 23 तरी आड़ू कारबंडाय आक्साइट के 6.0 20 into 10 power 23 या carbon dioxide के 6.022 into 10 power 23 परमाड़ तो इसका एंसर होगा दोस्तों C carbon dioxide के 6.022 into 10 power 23 आड़ अगला कुशन है जलके 0.5 मोल में परमाड़ के संख्या क्या होगी 6.6 into 10 power 23 या 3 गुणे 10 power 30 या 2 गुणे 10 power 21 या 5 into 10 power 21 इसका एंसर होगा दोस्तों A 6 गुणे 10 power 23 दिया गया प्रतीक तत तुका प्रति निद्ध तु करता है ये करता है दोस्तों hydrogen का किसका करता है hydrogen का निम्रिकित में से कौन सा ये कुर्दवा उर्ध पातक पदार्थ नहीं है ये उर्ध पातक पदार्थ नहीं है sodium का पूर ammonium chloride निप थाली नहीं ये उर्ध पातन के उधारण है ये sodium उर्ध पातन का उधारण नहीं है अगला खुशन carbohydrate protein वसा का पूर्ड पाचन कहां होता है ये पूर्ड पाचन कहां होता है दोस्तों ग्रास नली में पेट में छोटी आत में बड़ी आत में छोटी आत में दोस्तों तीन से चार घंटे तक भोजन रुखता है इसी में जो है पाचन होता है carbohydrate वसा और protein का अगला खुशन है आंत्रिक गति निर्धारक मानों सरीर के निम्लिखित अंगों में से कहां इस्थिर होता है ये होता है दिल में कहां होता है दोस्तों दिल में अगला खुशन है implantation किसकी परक्रिया है ये है दोस्तों एक गर्भास्य के lining से युगमनच का जुड़ना एक गर्भास्य के lining से युगमनच का जुड़ना अगला खुशन है अगहात वर्ध निता सबसे अधिक होती है ये किस में होती है दोस्तों AU, CUPTAG यानि PT में होती है ये थे दोस्तों 20 कुशन आपने इसका अधन किया है अगर वीडियो पसंद आयत लाइक करें सस्क्राइब करें दोस्तों को सेर करें ताकि मैं जो भी वीडियो लोड करूँ उसका नोटिफिकेसन आप तक पहुंच जाए ये आपके आने वाले एक्जामस NTVC गुरूब डी एक्याद के एक्जामस में आतिमात पूंड है दोस् आप मिन्ते हैं नेक्स्ट वीडियो में जाहिंद